विदेश व्यापार में पैसा डूब जाए ऐसा बहुत कम होता है। केवल तभी होता है जब आप वो आसानी से पूरे विश्व में कहीं भी export कर सकता है। विदेश में बैठा व्यक्ति आपकी कंपनी के ऊपर ज्यादा विश्वास करेगा क्योंकि भारतीय कंपनी तो बड़े आसानी से आप Exporter बन सकते हैं, आप इंपोर्टर बन सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivation speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो को शुरू करने से पहले ना मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछता हूं, आप import export क्यों नहीं करते? उसके पीछे तीन मुख्य कारण है। नंबर वन, या तो आपने कभी सोचा ही नहीं कि मुझे import export का बिजनेस करना है, या आपके पास ऐसे लोग नहीं है, मतलब आपके पास ऐसी टीम नहीं है जो आपके बिहाफ पर import export आपके लिए कर सके, या आपके सर्कल में ऐसे लोग नहीं है, या आपने कभी सीखने का प्रयास भी नहीं किया कि import export कैसे किया जा सकता है। आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं वो ये है कि कौन से ऐसे छह स्टेप्स हैं जिनको अपनाकर आप आसानी से import export का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। मतलब how to become an exporter easily by following these six steps. अगर आप इन छह स्टेप्स को फॉलो करते हैं ना तो बड़े आसानी से आप Exporter बन सकते हैं, आप इंपोर्टर बन सकते हैं, बशर्ते आप इन बातों को सुनने, सीखने और समझने के बाद अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। तो सबसे पहली बात, एक बात का ध्यान रखिएगा, भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत केवल तभी बन सकता है जब भारत में आप जैसे लोग export करना शुरू करेंगे। क्योंकि बड़ी प्यारी सी एक स्टेटमेंट है कि neither a leader nor a bureaucrat has power to convert India into the super power country. Bharat के किसी भी नौकरशाह में या किसी राजनेता में यह शक्ति नहीं है कि भारत को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बना सके। ये शक्ति है तो एक Exporter में, एक बिजनेस ओनर में, और एक बिजनेस ओनर जब export करता है ना तो कहीं ना कहीं हमारा माल विदेश में जाता है और विदेश की करेंसी हमारी देश में आती है, जिससे हम आर्थिक रूप में मजबूत बनते हैं। तो आज मैं आपको बता रहा हूं छह कौन-कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जिनको कोई भी बिजनेस ओनर, चाहे वो किसी गांव, शहर, तालुका, कस्बे या राज्य में बैठा हुआ है, वो आसानी से पूरे विश्व में कहीं भी export कर सकता है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, कंपनी प्रोफाइल आप बनाएं एज ए Exporter इंपोर्टर। अब आप कहेंगे कंपनी प्रोफाइल कैसे बनाएं? फ्रेंड, जब आप रिटेल कर रहे हैं तो आपने रिटेल से संबंधित कंपनी प्रोफाइल बनाया है या आपकी वेबसाइट पर उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी है। आप होलसेल कर रहे हैं, आप बी टू बी कर रहे हैं, आप बी टू सी कर रहे हैं, आप बी टू जी कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, तो आपने अपनी प्रोफाइल में वो सब कुछ मेंशन किया है ना, जैसे we are manufacturer of stainless steel modular kitchen. अगर आप Exporter के रूप में प्रोफाइल बनाना चाहते हैं तो सिर्फ दो वर्ड और ऐड कर दीजिए, we are manufacturer and exporter of stainless steel modular kitchen. तो इससे क्या होगा, आपकी कंपनी की प्रोफाइल ये रिप्रेजेंट करेगी कि आप कहीं ना कहीं import export business करते हैं। फाइन, तो अपनी कंपनी की प्रोफाइल एज ए Exporter तैयार करें। उसके बाद make a company and get GST number. अगर आपकी कंपनी की प्रोफाइल है लेकिन आपकी कंपनी सिस्टमेटिक तरीके से फॉर्मेशन पर नहीं हुई हुई है, मतलब आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं है, तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म करें। जब आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी फॉर्म करेंगे तो आपकी आइडेंटिटी ज्यादा विश्वसनीय होगी। विदेश में बैठा व्यक्ति आपकी कंपनी के ऊपर ज्यादा विश्वास करेगा क्योंकि भारतीय कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत आपकी कंपनी रजिस्टर होगी, एक कॉर्पोरेट कंपनी होगी, उसमें एक इक्विटी होगी, उसमें शेयर होल्डर होंगे, उस कंपनी की एक वैधता मानी जाएगी और उस कंपनी का जीएसटी नंबर भी साथ में जरूर लें, क्योंकि विदेश व्यापार में जीएसटी नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद अप्लाई फॉर आईईसी कोड। अब आईईसी कोड क्या है? import export कोड या import export लाइसेंस भी इसको कहते हैं। अब ये कैसे मिलता है? पहले तो क्या होता था, हम अकाउंटेंट को बोलते थे, अकाउंटेंट import export कोड के लिए अप्लाई करता था, सीए को बोल देते थे या किसी एडवोकेट को बोल देते थे या किसी ऐसी एजेंसी को जो ये सारे काम करती है। अब तो बहुत आसान हो गया है। गवर्नमेंट ऑफ India की साइट है D G F T dot G O V dot in, इस साइट पर जाएं और import export कोड के लिए अप्लाई करें। बिल्कुल सिंपल है, कुछ बेसिक स्टेप्स हैं। आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपका जीएसटी नंबर, आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, आपकी कंपनी की डिटेल, आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज, ये सारी जानकारी आपको उसमें डालनी है। उसके डॉक्यूमेंट को स्कैन करके डालना है, उनकी एक फी पे करनी है। पंद्रह से बीस दिन में import export कोड आपके पास आ जाएगा। तो पहला स्टेप क्या हुआ, सबसे पहले कंपनी की प्रोफाइलिंग कर ली, उसके बाद कंपनी फॉर्म करके जीएसटी नंबर हमने ले लिया, import export कोड के लिए अप्लाई कर दिया। जब import export कोड आपके पास आ जाएगा तो ऐसे बैंक में अकाउंट खोले जहां पर एग्जिम हो, मतलब आपके बैंक की यूनिट एग्जिम पर काम करती हो, import export पर काम करती हो। और ये कैसे पता लगेगा, अपने बैंक से पूछ लें कि क्या आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को एक्सेप्ट करके मेरी मनी को वायर ट्रांसफर कन्वर्ट कर देंगे। अगर हाँ तो उसी बैंक में अकाउंट रहने दे, अगर नहीं तो ऐसे बैंक में अकाउंट खोले जहां एग्जिम की फैसिलिटी हो। और ये बात आप अपने बैंकर से पूछ सकते हैं। उसके बाद get RCMC membership certificate in EPCI. पहले क्लियर कर देता हूं, RCMC registration cum membership certificate. अब ये किसका लेना है आपको, ये लेना है आपको ईपीसीआई। अब ईपीसीआई क्या होता है दोस्तों, भारत सरकार ने ना विदेश व्यापार को बढ़ावा देने के लिए प्रमोशनल काउंसिल बनाई हुई है, बहुत सारी प्रमोशनल काउंसिल बनाई हुई है। और प्रमोशनल काउंसिल का उद्देश्य ये होता है कि हमारे देश के लोग आसानी से विदेश व्यापार कर सकें। इसका मतलब है export promotion council of India. Bharat सरकार ने एक ऐसी काउंसिल बनाई हुई है जहां पर आप अपने बिजनेस को ले जाकर उसको आसानी से export में ले जाकर और साथ में प्रमोशन भी वहां कर सकते हैं। तो export promotion council of India की क्या है, अलग-अलग ब्रांचेज हैं। आपको ये देखना है कि आपका प्रोडक्ट किस तरह का है। जैसे आप टेक्सटाइल में करते हैं तो export promotion council of India of textile या textile export promotion council of India. जैसे हम लोग करते हैं तो steel promotion, steel export promotion council of India, food FMCG करते हैं तो उसकी अलग है। तो हर एक डिवीजन की अलग अलग export प्रमोशन काउंसिल गवर्नमेंट ने बनाई हुई है, उसकी मेंबरशिप ले लें। अब ये भी इंक्वायरी आपको कहाँ मिलेगी, how to become member of export promotion council of India, आप गूगल पर लिखेंगे तो वहां पर वो साइट आ जाएगी, फिर आपके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन आएगी। तो उससे रिलेटेड आपकी सिटी में कौन-कौन से export promotion council India के ऑफिसेज हैं, वहां जाएं या वहां का वेबसाइट खोलें, ऑनलाइन फॉर्म फिल करें और उसके मेंबर बन जाएं। उसके बाद गेट मेंबरशिप ऑफ आईसीडी। अभी आईसीडी वहां लागू होता है जहां पर समुद्र पोर्ट नहीं पड़ता है, मतलब वो सारे राज्य, इसको हम ड्राई एरिया बोलते हैं, जहां आसपास में समुद्री एरिया नहीं होता, जैसे दिल्ली है, उत्तर प्रदेश है, है ना। तो ये वो राज्य हैं जहां पर समुद्र नहीं है। तो जब समुद्र नहीं है तो क्या होगा? आईसीडी। आईसीडी मतलब इनलैंड कंटेनर डिपो। एक ऐसा डिपो बना होता है जहां पर आपका माल जाएगा, कंटेनर में लोड होगा और कंटेनर लोड होने के बाद वाया ट्रांसपोर्ट वो कंटेनर पहुंच जाएगा शिपमेंट के लिए, जहां पर समुद्री एरिया है, जहां पर पोर्ट बने हुए हैं। तो हम जैसे दिल्ली में है तो दिल्ली में तुगलकाबाद में आईसीडी है, तो आईसीडी की मेंबरशिप आप ले लें ताकि आपका कोई भी मटेरियल जाए तो आईसीडी को ये पता हो कि कौन से Exporter का मटेरियल जा रहा है। फाइन। तो यही छह स्टेप हैं, चाहे आप एक रुपए का विदेश व्यापार करें, चाहे आप हजारों करोड़ का विदेश व्यापार करें, हर व्यक्ति केवल इन्हीं छह स्टेप्स को फॉलो करता है। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में ना सारी चीजों की जानकारी लेना बहुत आसान हो गया। आप भी तो आज वीडियो के माध्यम से मुझसे इंफॉर्मेशन ले रहे हैं। जब आपके छह स्टेप कंप्लीट हो जाए ना तो समझ लीजिए आपकी कंपनी export करने के लिए तैयार हो गई है। अब जरूरत है अगला स्टेप, और वो क्या है? इंटरनेशनल बायर फाइंड आउट करना, पेमेंट टर्म्स पर बात करना, प्रोडक्ट के बारे में बात करना। तो उसके कुछ स्टेप्स हैं। नंबर वन, सबसे पहले जब आप export शुरू करेंगे तो अपनी बिजनेस की वेबसाइट बनाएं और export की डिटेल जिसमें होनी चाहिए। जैसे आपकी वेबसाइट है तो वहां क्या है, रिटेल की डिटेल है, होलसेल की डिटेल है, बी टू बी की डिटेल है, बी टू सी की डिटेल है, डीलरशिप की, डिस्ट्रीब्यूटरशिप की, फ्रेंचाइजी की, सी एंड एफ की, सुपर स्टॉकिस्ट की, सारी डिटेल है ना, जो भी काम आप करते हैं। तो वहां पर import export से संबंधित जानकारी भी होनी चाहिए, आपकी प्रोफाइल होनी चाहिए। उसके बाद मेक गूगल बिजनेस अकाउंट। अब गूगल का एक अकाउंट है, गूगल पे आप अपना फ्री में बिजनेस अकाउंट खोल सकते हैं। वहां पर आप एज ए Exporter अपनी पूरी की पूरी प्रोफाइल, अपनी कंपनी के फोटोग्राफ्स, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, कंपनी का विजन, कंपनी का मिशन, कंपनी क्या काम करती है, क्या प्रोडक्ट बनाती है, कौन कौन से देश में export करने के लिए आप तैयार हैं, उसकी सारी जानकारी लिखें। फाइंड इंटरनेशनल बायर। अब है सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपकी कंपनी की प्रोफाइल तैयार हो गई, इंटरनेशनल बायर ढूंढें। अब प्रश्न ये उठता है कि सर आपने इतनी सारी बातें बता दी, इंटरनेशनल बायर कैसे ढूंढें? तो दोस्तों how to find out international buyer की पांच से ज्यादा वीडियोस मैंने मेरे YouTube चैनल पर दी हुई हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो वीडियो जरूर देखें ताकि आपको पता चले कि इंटरनेशनल बायर कैसे ढूंढा जाता है। इंटरनेशनल बायर ढूंढने के बाद जब बायर से आपकी बातचीत हो तो गिव सैंपल, अगर आपका प्रोडक्ट सैंपल बेस्ड है तो सैंपल उनको दो, या उसका पीडीएफ, उसका वीडियो या उसका डेमोस्ट्रेशन ऑनलाइन ऑफलाइन आप कैसे दे सकते हैं। कई बार क्या होता है, हमने कोरियर से प्रोडक्ट भेज दिया और यहाँ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हमने उसको डेमोस्ट्रेशन दे दिया। या अगर आपका प्रोडक्ट महंगा है तो वो जो आपने सैंपल भेजा है वो पेड बेसिस पर भी भेज सकते हैं। अगर सैंपल की कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं है तो फ्री भी भेज सकते हैं। जब आपका प्रोडक्ट, आपका सैंपल आपके कंज्यूमर को पसंद आएगा तो वो बात करेगा आपसे पेमेंट टर्म्स एंड कंडीशन पे। स्टार्टिंग में आस्क फॉर एडवांस। जब तक आप एक नए Exporter है ना, तब तक मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि 50% on order and 50% before dispatch पर ही काम करें, मतलब 100% पेमेंट एडवांस लें। क्यों? क्योंकि अभी आपको बहुत सारे टर्म्स की क्लियरिटी नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि आपका माल भी पहुंच जाए और पैसा भी ना आए। विदेश व्यापार में पैसा डूब जाए ऐसा बहुत कम होता है, केवल तभी होता है जब आपको ये जानकारी नहीं होती कि विदेश व्यापार में पैसा ना डूबे उसके लिए मैं क्या सावधानियां बरतनी है।
इससे रिलेटेड भी वीडियोस आपको मेरे इस चैनल पर मिल जाने वाली हैं। तो जरूरत है पेमेंट के लिए आप बात करें अपने बायर से, जब वो आपको एडवांस पेमेंट दे तो आप मटेरियल प्रोड्यूस करें या ट्रेडिंग करते तो इकट्ठा करें, उसकी प्रॉपर पैकेजिंग करें, उसकी लिस्टिंग करें और आईसीडी पर अपना मटेरियल विद डॉक्यूमेंट भेज दें। उसके बाद स्टार्ट import export डीलिंग, लगातार import export करते रहें। जब आप पहली बार फर्स्ट कंटेनर फुल कंटेनर या शेयरिंग बेस पर भेजेंगे ना तो कुछ समस्याएं आएंगी, और अगर समस्याएं आएंगी तो समझ लीजिए वो समस्याएं आपको रोकने के लिए नहीं है, वो आपको ये सिखाने के लिए है कि आने वाले समय में जब आप बड़े लेवल पर विदेश व्यापार करेंगे तो उन समस्याओं के समाधान आपके पास होंगे। धीरे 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 आप export करते जाएंगे और एक दिन आपका नाम बेहतरीन एक्सपोर्टर्स में शुमार होगा। फ्रेंड्स, ये बात जो आप सुन रहे हैं और समझ रहे हैं ना, ये मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पर बता रहा हूं, क्योंकि मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और export भी करते हैं। और पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। जब मैंने पहली बार export किया था ना तो सारी प्रॉब्लम मेरे सामने भी आई थी, लेकिन धीरे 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 जब नंबर ऑफ एक्सपोर्ट्स बढ़ते चले गए, सारी बातों का हमें पता चलता चला गया, पेमेंट कंडीशन का पता लग गया, कैसे भेजना है, कैसे रिसीव करना है, कैसे सैंपल देना है, कैसे पेमेंट आनी है, सब कुछ पता लग गया। और आज हम बहुत बढ़िया तरीके से पूरे विश्व में export कर रहे हैं। आप लोगों के लिए ना अपने बिजनेस एक्सपीरियंस के आधार पर मैंने डेवलप किया एक कोर्स, और वो कोर्स है R O P E, result oriented programme for entrepreneur. इसको मैं रिजल्ट ओरिएंटेड क्यों कहता हूं? क्योंकि मैं केवल उसी विषय पर बात करता हूं जिसका प्रैक्टिकल मैंने अपनी इंडस्ट्री में किया है। मैं export करता हूं इसीलिए export के बारे में बताता हूं, मैं फ्रेंचाइजी करता हूं तो फ्रेंचाइजी के बारे में बताता हूं। मेरी कंपनी का डीलरशिप शोरूम है तो मैं आपको बताता हूं कि कंपनी का डीलरशिप शोरूम कैसे बनानी है, छोटे से बिजनेस को स्केल करके कैसे लार्ज लेवल पर कंपनी को डेवलप करना है, ये भी मैंने प्रैक्टिकल किया है। तो आप लोगों के लिए मैंने कोर्स डेवलप किया है result oriented programme for entrepreneur. अगला ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां, किस शहर में है, इसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर कॉल करें ताकि आप अपनी सीट को रिजर्व कर सकें। फ्रेंड्स, बड़ा इंपॉर्टेंट है ऐसे लोगों से सीखना जिन्होंने रियल लाइफ में बिजनेस किया हो। वो कोच ही क्या कोच होगा जिसने रियल लाइफ में बिजनेस नहीं किया। भारत जैसे देश में ना एक बहुत बड़े दुर्भाग्य की बात यह है कि हमारे देश में 80% जो कोचेज हैं उन्होंने प्रैक्टिकल लाइफ में कभी बिजनेस ही नहीं किया और बिजनेस कोचिंग पर बात करते हैं। तो वो क्या करते हैं, कंटेंट कहीं से भी उठा के बता देते हैं, केस स्टडीज बता देते हैं, दूसरी कंपनीज की डिटेलिंग बता देते हैं, गूगल से सर्च करके बता देते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स आएंगी उनको पता ही नहीं होता। हम हमारे कोर्सेज में बात करते हैं उन प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशंस की कि एक्चुअल में बिजनेस को स्केल अप कैसे किया जाता है, मार्केटिंग कैसे की जाती है, बायर्स कैसे ढूंढा जाता है, स्मॉल स्केल बिजनेस को लार्ज स्केल पर ले जाने के लिए क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, क्या सिस्टम है, क्या मेथड है, कैसे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर डेवलप करते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको सिखाता हूं। तो आप इस कोर्स के लिए जरूर रजिस्टर करें। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि रोप है तो होप है, रोप है तो होप है। यदि आपके मन में ना import export से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, या आप हमारी टीम को कंसल्टिंग के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।